हेलो जी वेलकूम डुवेट आप शूर जैसा कि आप सबको बताए कि पाकस्तान एक ऐसा केंट्री है जहाँ पर सबसे ज़्यादा किरकेर देखी भी जाती है और खेली भी जाती है फिर चाहे वो डॉमेस्टिक हो या फिर इंटरनेशनल मेजरो पर पाकस्तान ही उसको भर जो कि उन्नीस सो पंचबर में बनाया गया था और इसकी केपसिती है 24,000 दूसरे नबर पाजाता है कजाफी स्टेडियुम जो 1949 में बनाया गया था और अगर कजाफी स्टेडियुम की केपसिटी की बात की जाए तो वो 27,000 है और लाहर में ही पाक्तितान किर्केट बार्ड वाके है तीसरे नमबर पर रावल पिंडी स्टेडियम है यह स्टेडियम 1992 में बनाया गया था और अगर तो रावल पिंडी स्टेडियम की कैपसिटी की बात की जाए तो 28,000 इसमें फेंट्स बेट सकते हैं यह स्टेडियम इसलमाबाद से 5 किलो मीटर दूर है चोथे नमबर पर आता है मुलतान स्टेडियम जो के मुलतान सुल्तान का होंग गराउंड भी है और यह स्टेडियम 2001 में बनाया गया था अगर बात करें इस स्टेडियम की कैपसिटी की तो इस स्टेडियम में टोटल 35,000 किरकेट फेंस बेट सकते हैं पांचवे नमबर पर आता है इकबा इस स्टेडियम की कैपसिटी की बात की जाए तो 18,000 किरकेट फेंस इस में बेच सकते हैं च्छटे नमबर पर आता है जिन्ना स्टेडियम यह स्टेडियम स्याल कोड में मुझूद है यह स्टेडियम 1920 में बनाया गया था और इस स्टेडियम में 18,000 लोग बेच सकते हैं या अगर बात करें इस स्टेडियम की कैपसिटी की तो इस स्टेडियम में 20,000 क्रिकेट फेंड्स क्रिकेट देख सकते हैं आठवे नमबर पर आता है बुक्टी स्टेडियम जो के कोईटा में वाके है और ये कोईटा ग्लैडियाटर्स का होम ग्राउंड है इस स्टेडियम में पहली गया तोटल 15,000 लोग क्रिकेट देख सकते हैं इस स्टेडियम में टोटल 15,000 लोग क्रिकेट देख सकते हैं यह स्टेडियम बनाया गया था 1969 में दसमे नबर पर आ जाता है गवादर क्रिकेट स्टेडियम जो के पिछले कुछ सालों से हाइलेट्स की नदर रहा है और गवादर क्रिकेट स्टेडियम की खूबसरती की वज़ा से दुनिया भर से इस स्टेडियम की तारिफ की जा रही है इस स्टेडियम की construction 2020 में complete हो चुकी है और अभी ये स्टेडियम open है इस स्टेडियम पर cricket खेली जा सकती है आज के लिए इतना ही अगर तो आफ इस चैनल पर नहीं हों तो चैनल को सब्सक्राइबर लाइक कर लीजिएगा मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में